MCU की अभी जो Deadpool 3 ये फिल्म आने वाली है, जिसके लिए हम सब लोग बहुत एक्साइटेड है, इसका प्लॉट रिवील हो चुका है। और मजाक नहीं, जिस तरीके की रिपोर्ट सामने आई है उससे ये तो समझ में आ रहा है कि दो यूनिवर्सेस के बीच में इस फिल्म में वॉर स्टार्ट होने वाली है। सो इसी प्लॉट के बारे में मैं इस वीडियो में डिटेल में बताने वाला हूँ, सो वीडियो एंड तक जरूर देखना और अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर भी कर देना। और हाँ, अगर आप लोग Deadpool 3 से रिलेटेड कोई भी स्पॉइलर लेना नहीं चाहते हो तो मैं आप लोगों को पहले ही वार्निंग दे दूं कि इस फिल्म में Deadpool 3 से रिलेटेड स्पॉयलर्स हो सकते हैं, क्योंकि मैं इस फिल्म का विलन कौन होगा ये भी बताने वाला हूँ। So spoiler alert. So start करते हैं। सबसे पहले तो मैं ये बता दूं कि ये फिल्म बहुत मतलब बहुत ही ज्यादा Doctor Strange in the Multiverse of Madness इस फिल्म से कनेक्ट करने वाली है और फिर ये फिल्म लोकी इस सीरीज से भी कनेक्ट करेगी। लेकिन कैसे? तो सबसे पहले ही हमें ये रिवील कर दिया गया था कि इस फिल्म में मल्टीवर्सल ट्रैवल होगा, राइट? इसके बारे में मैंने इससे पहले भी बहुत बार बताया है। तो लोकी का तो कनेक्शन यहाँ पे इजीली बन जाएगा कि टीवीए नहीं चाहेगा कि Deadpool और wolverine किसी मल्टीवर्स को बिगाड़े, जैसा लोकी ने या फिर लोकी के वेरिएंट सिल्वी ने लोकी के सीजन 1 में किया था, और टीवीए नहीं चाहेगा कि Deadpool और wolverine भी ऐसा ही कुछ करे। सो जैसा कि मैंने इससे पहले भी बताया था कि कुछ रूमर्स और कुछ रिपोर्ट से ये कहा जा रहा था कि इस फिल्म में हमें लोकी या फिर मॉर्बियस नजर आ सकते हैं, या फिर हो सकता है कि ये दोनों ही नजर आए, लेकिन ये पूरी तरीके से डिपेंड करता है कि लोकी के सीजन 2 के एंड में हमें क्या दिखाया जाएगा। और कुछ रिपोर्ट से ये भी कहा जा रहा है कि लोकी और मॉर्बियस इस फिल्म में नजर तो आएंगे, जो पहले तो Deadpool और wolverine को रोकने आएंगे, लेकिन फिर बाद में वो Deadpool और wolverine की हेल्प भी करेंगे। और ऐसा इसलिए क्योंकि इस फिल्म में हमें मल्टीवर्सल वॉर दिखाया जाएगा, जो सच में बहुत कूल है। तो इस फिल्म में ये होने वाला है कि जैसा कि मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था कि ये film Doctor Strange in the Multiverse of Madness इस फिल्म से बहुत ज्यादा कनेक्ट करेगी। तो वो कनेक्शन ऐसा होगा कि Doctor Strange in the Multiverse of Madness इस फिल्म में अपना जो MCU का मेन यूनिवर्स है यानी कि 616, इस यूनिवर्स वाली वांडा ने अर्थ 838 वाले वांडा को पजेस करके इल्यूमिनाटी मेंबर्स को मार दिया था, जिसमें अपने x men मेंबर चार्ल्स जेवियर भी थे और मिस्टर फैंटास्टिक भी थे, जिसमें से चार्ल्स जेवियर की जो हमें कॉमिक्स में सिस्टर दिखाई गई है जिसका नाम है कैसेंड्रा नोवा, जो अगर देखा जाए तो कॉमिक्स में x men की एक प्रॉपर विलन है। लेकिन Deadpool 3 में हमें ऐसा दिखाया जाएगा कि कैसेंड्रा नोवा चार्ल्स जेवियर की एक अच्छी सिस्टर है जो अभी अपने भाई की मौत का बदला लेना चाहती है, वो भी अपनी MCU की मेन यूनिवर्स की यानी 616 यूनिवर्स की वांडा से। और एक इनसाइडर ने Twitter पे ये कंफर्म किया है कि एमा कोरेन कैसेंड्रा नोवा के कैरेक्टर को Deadpool 3 में प्ले करेंगी। और दूसरी तरफ मिस्टर फैंटास्टिक ने भी हमें Doctor Strange in the Multiverse of Madness इस फिल्म में बताया था कि उनकी एक वाइफ है और एक बेटा भी है। अगर आप लोगों को नहीं पता तो मिस्टर फैंटास्टिक की वाइफ है इनविजिबल वुमन, और कहा जा रहा है कि इस कैरेक्टर को प्ले करेंगी जेसिका अल्बा, जिन्होंने जो पुरानी फैंटास्टिक फोर की फिल्में आई थी उसमें भी सू स्टॉर्म का कैरेक्टर प्ले किया था। लेकिन मैं यहाँ पे क्लियर कर दूं कि वो एग्जैक्ट सेम कैरेक्टर नहीं होगा, बस एक्टर सेम होगा लेकिन उसका वेरिएंट होगा। सो अभी अर्थ 838 की सू स्टॉर्म यानी कि इनविजिबल वुमन MCU के मेन यूनिवर्स से यानी कि अर्थ 616 से अपने हस्बैंड मिस्टर फैंटास्टिक का बदला लेना चाहती है, क्योंकि अर्थ 616 अपनी वांडा को संभाल नहीं पाया, जिसके रिजल्ट में मिस्टर फैंटास्टिक की डेथ हो गई। यानी अगर सिंपली बताऊं तो अर्थ 838 की फैंटास्टिक फोर की टीम और x men की टीम सारे मिलके अर्थ 616 पे हमला करेंगे, यानी कि फुल ऑन एक मल्टीवर्सल वॉर ही स्टार्ट हो जाएगा, जो पर्सनली मुझे बहुत कूल और इंटरेस्टिंग भी लग रहा है, क्योंकि Deadpool 3 के प्लॉट के हिसाब से इस फिल्म में ये सारी चीजें एक दूसरे से परफेक्टली कनेक्ट कर रही है। और ऑब्वियसली अर्थ 838 को हमने Doctor Strange in the Multiverse of Madness इस फिल्म में देखा है, जो कि बहुत एडवांस यूनिवर्स था, तो नो डाउट उनके पास मल्टीवर्सल ट्रैवल करने के लिए कुछ ना कुछ डिवाइस तो होगा ही। और हाँ, साथ ही ये भी कहा जा रहा है कि इस फिल्म में हमें सू स्टॉर्म का भाई यानी कि जॉनी स्टॉर्म, जिसे हम ह्यूमन टॉर्च के नाम से जानते हैं, वो भी नजर आएगा। और इवन ये भी कहा जा रहा है कि उस ह्यूमन टॉर्च के कैरेक्टर को क्रिस इवेंस प्ले करेंगे, क्योंकि अगर आप लोगों को याद होगा तो क्रिस इवेंस ने खुद ही कहा था कि अगर उन्हें फिर से ह्यूमन टॉर्च का रोल ऑफर होता है तो उसे जरूर प्ले करेंगे। और मेरे हिसाब से ये एक बहुत ही बढ़िया चांस है क्रिस इवेंस के ह्यूमन टॉर्च को इस फिल्म में दिखाने का, क्योंकि जेसिका एल्बा भी तो रिटर्न कर रही है, तो क्रिस इवेंस क्यों नहीं। और साथ ही कुछ रूमर्स और रिपोर्ट से ये कहा जा रहा है कि इस फिल्म में हमें एक ऐसा यूनिवर्स दिखाया जाएगा जिसमें अर्थ पे ह्यूमंस से ऊपर एक्समैन का राज होगा। यानी जैसे कि एक्समैन की अभी जितनी भी फिल्में आई है उनमें हमने देखा है कि अर्थ पे ह्यूमंस का कंट्रोल है और म्यूटेंट्स ह्यूमंस से छुप के रहते हैं, लेकिन इस यूनिवर्स में हमें इससे उल्टा दिखाया जाएगा। एंड गेस व्हाट, इन सारे ही म्यूटेंट्स और एक्समैन का लीडर होगा मैग्नेटो। यानी इसके बहुत ज्यादा चांसेस है कि हमें डेडपूल और वुल्वरीन मैग्नेटो से भिड़ते हुए भी नजर आएंगे। अब देखो, डेडपूल 3 का मैंने जो भी प्लॉट बताया है उसके हिसाब से अगर देखा जाए तो डेडपूल 3 का कोई एक स्पेसिफिक विलन नहीं होगा, बल्कि मल्टीपल विलन्स हमें इस फिल्म में नजर आएंगे, जिनका अर्थ 616 पे हमला करने का रीजन भी बहुत स्ट्रांग है। और इस प्लॉट के सच होने के चांसेस इसलिए भी बहुत ज्यादा है क्योंकि बहुत टाइम से ये रूमर्स चल रही है कि हमें डेडपूल 3 में बहुत सारे कैरेक्टर्स और बहुत सारे कैरेक्टर्स के वेरिएंट्स भी नजर आएंगे जो इसी मल्टीवर्सल वॉर में पॉसिबल है। और मुझे तो लग रहा है कि जैसा कि कहा जा रहा था कि इस फिल्म में हमें मार्वल की पुरानी फिल्मों के कैरेक्टर्स भी नजर आएंगे, सो I think मेरे हिसाब से वो सेम कैरेक्टर्स हमें इस फिल्म में नजर नहीं आएंगे, बल्कि उन कैरेक्टर्स के वेरिएंट्स नजर आएंगे जिन्हें सेम एक्टर्स प्ले करेंगे। या फिर हो सकता है कि दोनों ही पॉसिबल हो, यानी पुरानी मार्वल की फिल्मों के वही ओरिजिनल कैरेक्टर्स हमें नजर आए और उनके वेरिएंट्स भी। वेल, जो भी है, डेडपूल 3 के इस प्लॉट के बारे में आपका क्या ख्याल है? आपको भी ये प्लॉट इंटरेस्टिंग लग रहा है या फिर नहीं, मुझे कमेंट में जरूर बताना। साथ ही अगर आप लोगों को इस वीडियो में से थोड़ा सा भी कुछ पसंद आया होगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देना, और अगर आप लोगों ने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर ही देना। सो मिलता हूँ ऐसे किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।